शरीर में जब पीड़ा होती है ना शरीर में जब पश्टाता है तो हम होमयोपे थी एलोपे थी डॉक्टर के पास जाता है शरीर में जब पश्ट हुआ शरीर में जब पीड़ा हुई तो हम होमयोपे थी एलोपे थी डॉक्टर के पास जाते हैं और उनसे थोड़ी सी जवाई लेकर अपने शरीर की पीड़ा को मिटाते हैं उसी तरह शरीर में पीड़ा होती है तब हम डॉक्टर ढूंहते हैं और श्यू पुरान करती है जब मन में पीड़ा हो तो श्यू महापुरान की कभ़ा हो अपने भीतर की जो पीड़ा है अपने अंदर की जो पीड़ा है उस पीड़ा को किसी से मत अगर आप किसी के सामने जाकर रोगे भी ना तो दुनिया के लोग कहते हैंगे पहले तो फूली फूली फिरती कि अब जगत में रोती फिल रही है आप अगर रोना भी चाते हो और अपने दिल की बात किसी से कहना भी चाते हो तो किसी से मत कहो कहना है तो आपके नज़्दीक में जो संकर जी का मंदिर है वहाँ पर जाकर दो छण बेट कर एक बेल पत्री आप में लेकर और शिव जी से अपने दिल की बात कह दो दो वो दुख भी मिटाएगा पीडा भी मिटाएगा और गले भी लगाएगा पुश शनुतर पर एक पत्राया आएगा मैं आयूसी साहू शिवा नंद नगर राइपुर से हूँ कहीं बेठी हो आयूसी जी तो हाद हिलाई है आप ही है शिरी शिवा नमस्तोष दो मैं आयूसी साहू शिवा नंद नगर राइपुर से हूँ शिव की भक्ति का मैं क्या वर्णन करूं पंडी जी मेरे पात में शब्द नहीं है पहला मेरी माता का नाम पुश्पलता साहू है जिसका में फोटो डॉक्टर के यहां पर जब वेल्टी लेटर पर मेरी मां लगा रहे हैं आप भी एलेटी पर आस्था चेनल पर पर पैज्बुक यूटूप पर आप वोटो देख रहे हैं मेरी माता का नाम पुश्पलता साहू है वो पांस साल से किड़नी की बिमारी से गरसी थे और उनका हास्पिटिल में डायलेसेश चल रहा है इसी बीच उनके हाट में दिक्कत आई और डाक्टरों ने कहा कि आपरिशन के बिना ठीक नहीं होगा हम आपरिशन के लिए तैयार हो गए और डाक्टर ने कहा कि एक हपते बाद आपरिशन होगा इसी एक हपते में माता जी ने आपके द्वारा बताया गया पीपल के पत्ते वाला उपाय कर करना प्रारम कर दाक्तरों ने जाच करी जब एक हटे का जो समय मिला उसमें हमने पीपल के पत्ते वाला प्रयोग करा क्योंकि हम लोग भी पड़े लिखे हैं हम यह सब चीजों पर विश्वास नहीं करते थे पर मेरी मान ने कहा कि एक बार आप आप सियोर वाला महराज कहता ह करें एक है तो एक बार करो तो प्रयास और फैंपल के पेट्टे के जो हमने प्रयास करना डॉप्तर के यह वह हुम पलिभज के हम भी जैर जब ले कर गए तब बीज दिन तक बार को ब्रस भीज है और हमने जो अब पर छ आकर उंको दिखाया दिखाने के बाद उनको पुना फिर एक बुखार आया और बुखार आने के बाद फिर हम उनको बापिस लाए और आपने जो पीपल के पत्ते वाला प्रियुक बताई है वो करना प्रारम करा गुरुदेवble हम उनको बापिस ऑस्पिटिल आपreशन की तैयारी कर लेकर गए और डॉक्तर ने जाच करकर कहा इनका оп्परिशन कराने की ज़र्वद नहीं बढ़ेगी यह दवाई से ठीक होना प्रारंब्ध हो गयी अ है यह दो भाई से ठीक होना प्रारंब्ध हो गयी है गुर्देव अब बाबा की कृपां से उनका हाट का लकवा भी लग गया शरीर में इतनी कमजोरी थी कि डाप्टर ने कहा एडमिट होना पड़ेगा मम्मी ने कहा दवाई लियाओ एडमिट हो जाओं की मना नहीं शिवजी पे चड़ा हुआ एक लोटा पानी दवाई के साथ शिवजी को समर्पित करकर खाना प्रारम करा जल ले तेरी कृपा बिना नहीं है एक भी अलो लेते हैं स्वास तेरी कृपा से तरू तरू बखान क्या करूं में राखो के डेर का चपटी भभूत में खजाना पुरेर का हे गंगधार मुक्दी द्वार ओंकार तू आयो शरणति हार तर कर तू मेरा नाम जैश्री साहू है मैं गोडियारी रायपूर 36 गड़ की रहने वाली हूं जैश्री साहू गोडियारी रायपूर आप इधर है वेटा शरी शिवाय नमस्तू से गोडियारी 36 गड़ की रहने वाली हूं गुरुदेव मैं पिछले तीन साल से MBBS की तैयारी कर रही थी परन्तू सफल नहीं हुई आसफल का मिलती रही थी फिर मैंने आपकी कथा श्रवन करकर शिवलिंग पर एक लोटा जल और बेलपत्री में शहद लगाकर शिवलिंग पर चड़ाना प्रारम किया और इसी साल MBBS कि आलाटमेंट लिस्ट में मेरा नाम बाबा दिव दीदेव महादेव की क्रपा से आ गया है गुरुदेव 911-2022 जिस दिन कथा चालू हुई बाबा की क्रपा से श्री संकराचार इंस्ट्यूट आप मेडिकल साइंस कॉलेज भिलाई में मेरा एड़िशन हो गया है मैं बा खुश हो गए अब तो श्री शिवाय नमस्तु प्यां एसे ही निवेदन परुंगा जैसा कर्मा बाई है खेचड़ी खिला कर भगवान को साहू समाच का गोरानवित नाम किया एसे आप भी डॉक्तर में गोरानवित किया किए